Hey guys, welcome back हो गया चैनल पर। अच्छा जी, बात करेंगे हम दीपिका के व्लॉग पे। दीपिका के व्लॉग पे बात ये करनी है, जो लास्ट वाला व्लॉग था ना उस पर थोड़ा सा पॉइंट रह गया था। काफ़ी लोगों ने कमेंट भी किया था कि आपने उस पॉइंट को भी कवर नहीं किया है, जिसके अंदर उसने जो है वो गणेश जी की जो भी आ, उनकी सेलिब्रेशन थी फेस्टिवल की, उसकी मुबारकबाद दी थी। तो काफ़ी लोगों ने कहा है कि हाँ फिर से अपनी वेबसाइट करनी है। अब उसको पता है कि वेबसाइट पे तो इंडिया से ही आएगी पब्लिक, ज़्यादातर तो इंडियन पब्लिक ही आएगी जो लेगी, तो इसीलिए उसने जो है वो वापसी अपने फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया। अब वही हमको दिए भी देखने को जाएंगे मिलेंगे और बिरयानी भी देखने को मिलेगी। और उसने सबसे बढ़कर अपना ये जो भी चल रहा है पूरा का पूरा फेस्टिवल सीज़न, इसमें उसने नॉन वेज से ज़्यादा जो है वेज के ऊपर प्रेजेंट किया है कि वेज बना रही हूँ, वेज बना रही हूँ। तो काफ़ी लोगों का मानना यही है कि ये सब कुछ इसीलिए हो रहा है क्योंकि उसकी वेबसाइट लॉन्च हो रही है। तो ये हम सबको भी पता है कि हम साथ सादे वाला ड्रामा ये जब भी सब स्टार्ट होता है तो यकीनन इनका कुछ ना कुछ चल रहा होता है, क्योंकि जो इक्वेशंस थी, जो फैमिली की इक्वेशंस थी, वो पूरी की पूरी ख़त्म हो चुकी है। और भाई सबसे ज़्यादा जो मुझे अजीब पार्ट आप कह लो या जो भी कह लो, वो जो गुटके को लेके जो उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी है ना, जो गुटका गुटका किया है, मेरे को लग रहा है Gutka king जो ना वो कोने में जाके रो रहा होगा, क्राइंग Gutka king, ये वाला ही सीन हुआ होगा, क्योंकि सबको पता है कि Gutka king यहाँ पे कौन मशहूर है। और जितनी एक्सप्लेनेशन Shoaib ने दी है अपने व्लॉग में, क्योंकि हम सबको पता है कि दीपेश Shoaib ने ना, Shoaib ने नहीं सॉरी सबा ने ना कुछ दिन पहले एक तकरीबन दो दिन पहले इसने एक वीडियो अपलोड की, वो पोस्ट उसने इंस्टा पे लगाई थी स्टोरी, जहाँ पर उसने लिखा था गुटखा और लिखा हुआ था भोपाल का गुटखा ना, भोपाल का मीठा गुटखा, कुछ इस तरीके से करके उसने एक पोस्ट लगाई थी। उस पोस्ट पे मुझे पता था कि यार काफ़ी सारे लोगों ने जो है वो कमेंट किया था और काफ़ी मेरे भी सब्सक्राइबर्स हैं ना, उन्होंने हमें बताया था कि हमने जो है वो कमेंट किया है इस पर कि अब तुम गुटखा जो है वो खुलेआम प्रमोट करो, ये करो। तो उसकी सफाई जो है वो Shoaib ने, दीपिका ने खैर अपने ब्लॉग में दिलवाई है, लेकिन ये लोगों को अच्छे से पता है कि उनको सफाई अभियान करना है। और जैसे ये लगता है ना कि ऑडियंस जो है वो ज़्यादा भड़क जाएगी इस चीज़ को लेके, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा जो बंदा सिगरेट के तरीके से तंबाकू इंटेक करता ही है तो वो इतनी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन क्यों दे रहा है गुटखे पे कि ये गुटखा नहीं है, इसके अंदर तंबाकू नहीं है। तुम तंबाकू तो करते ही हो ना, तुम्हारे अंदर जिस्म में तंबाकू तो किसी भी सूरत में जा रहा है, चाहे वो सिगरेट की सूरत में हो चाहे वो किसी भी सूरत में हो। तो फिर का है कि नौटंकीबाजी तुमने की है कि तंबाकू नहीं है फ्रेंड्स, जो आप समझ रही है वो नहीं है फ्रेंड्स, ये Gutka king वाला गुटखा नहीं है फ्रेंड्स, ये हमारा वाला गुटखा है, ये Gutka king ये वाला गुटखा नहीं खाता है, हम जो है Gutka king वाला गुटखा नहीं खा रहे हैं। मतलब सीधा सीधा सिंपल यही सफाई थी। तो काफ़ी सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि ये ना दूसरों के व्लॉग्स देखते होंगे जिन पे उनको, जिनके जैसे जैसे नाम है ना, जैसे कि Gutka king का सनी का नाम Gutka king है, सबा का नाम भालू शालू रसगुल्ला और इस तरीके का है। तो ये व्लॉग्स में ना एक दूसरे को इस तरीके का नाम लेते भी हैं एक दूसरे को चढ़ाने के लिए, आप अक्सर नोट करना।
जो नाम उस वक्त ज़्यादा चल रहा होगा ना, वो उस नाम को ज़्यादातर अपने व्लॉग्स में यूज़ करेंगे ताकि एक दूसरे को चढ़ा सके। वो चढ़ाने के लिए होता है या उनको लगता है वो पॉडकास्टर्स का मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन इसी तरीके से लोग बोलते हुए करते हुए नज़र आते हैं। तो यही इसी तरीके से गुटके को लेकर इतनी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन दी गई है, मतलब कुछ पाँच सात मिनट बैठ के इस गुटके को देख के एक्सप्लेनेशन दी गई है कि इसमें टूटी फ्रूटी है, इसमें ये है, इसमें हेमा मालिनी है, इसमें माधुरी दीक्षित है, इसमें ऐश्वर्या राय है, पूरी बैठ के एक्सप्लेनेशन दी। भाई हमको भी पता चल रहा है कि वो मीठा है, वो गुटखा नहीं है। गुटखा एक अलग चीज़ होती है, गुटखा इतना हसीन होता है सबसे बढ़कर, इतना कलरफुल होता है, इतना कोई गंदा होता है ना गुटखा, देखने में ही इसको तो देखकर वॉमिट फील हो रही होती है, क्या कैसे वाली फीलिंग आ रही होती है सीरियसली उस गुटखे को देखते ही। अब काफ़ी लोग बोलेंगे गुटखा कैसे, ओ भाई कराची में बहुत आम है गुटखा, तो मुझे अच्छे से पता है। उसकी स्मेल इतनी गंदी, ऊपर से वो दिखता इतना गंदा है, इतना ही कोई गंदा वाला है ना, वो इतना प्यारा लग रहा है, इतना मासूम वाला गुटखा है ना, इतनी सफाई दी गई है जैसे ये तो इतना मासूम है Shoaib Ibrahim साहब तो, कि वो तो एक छालिया भी नहीं खाते, जबकि सिगरेट पीते हुए पकड़ा गए थे कि फ्रेंड्स आप लोग बहुत तेज़ है, जब पकड़ा गए थे तो फिर यही आया था आप लोग बहुत तेज़ है, आप लोगों ने पकड़ लिया, मैं पीता था लेकिन अम्मी पापा के सामने अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने जो है वो अपने फैंस लोगों के सामने ज़ीरो फिल्टर रहते हुए भी छुपा लिया, लेकिन ये तुम्हारी पोल पट्टी खुल गई। ये तो हमें, ये भी ना रेडिट पर न्यूज़ हुई थी, इसको भी रेडिट वालों ने पकड़ा था कि ये जो है सिगरेट पी रहा है, इसके बाद सब पॉडकास्टर्स ने कवर किया था। भाई रेडिट को मुझे लगता है ये किसी पॉडकास्टर्स को फॉलो करते हो ना करते हो, लेकिन रेडिट को ये लोग ज़रूर करते हैं। तो रेडिट पर जो चीज़ आ रही होती है ना, वो चीज़ दूसरे दिन इनके व्लॉग्स में आ रही होती है। तो गुटखा गुटखा यही सब कुछ होता रहा है। और काफ़ी सारे लोगों ने जो है वो कोविड का जब टेस्ट किया उस पर भी काफ़ी सारी बात की है कि इस तरीके से इतने ज़्यादा बेड पे बैठ के ही टेस्ट नहीं होते हैं, आपको मास्क पहन के पूरा जो है आपको टेस्ट करने से पहले तो नहीं पता था ना कि टेस्ट नेगेटिव ही आना है। बिल्कुल सही बात है कि आपको पता ही नहीं था कि टेस्ट नेगेटिव आना है नहीं आना है, तो पूरी बंदा एहतियात करता है। जब आपको डॉक्टर ने लिख के दिया है, आपके घर में एक छोटा बच्चा है, तो आपके घर में इंतहा से ज़्यादा एहतियात होनी चाहिए, लेकिन इतना ज़्यादा बद एहतियाती इनके घर में दिखती है ना कि मतलब हाइजेनिक और अनहाइजेनिक का दूर दूर तक इनके मैं मैं तो ये सोच रही थी इतना बड़ा घर बनाया, मतलब फाइव बी एच के का घर, उस पर कोई प्रॉपर जगह ही नहीं है भाई बच्चे के लिए, कोई प्रॉपर जगह नहीं है, मतलब बच्चा इधर उधर ही रोल रहा है गरीब। चलो उस पर हम बाद में आते हैं। पहले हम कोविड के टेस्ट को जो है वो कवर करते हैं। तो टेस्ट तो नेगेटिव आता है, लेकिन उस टेस्ट से पहले जो है किसी किस्म का मास्क वगैरह कोई अप्लाई नहीं किया जाता। डॉक्टर ने जब आपको एक चीज़ का दे दिया कि नहीं आप टेस्ट करो शायद आपको ये हो सकता है, तो यही ना उनको लगा कि फ्लू सही नहीं हो रहा है इस वजह से हो सकता है। और आजकल बहुत गंदा मौसम चल रहा है यार, इवन हमारे पूरे घर में भी मेरी बच्चियाँ भी सब जो है, इवन आज मेरा भी थोड़ा सा डाउन शाउन चल रहा है सीन, तो बहुत गंदे मौसम चल रहे हैं, तो इस वजह से जो है वो आपको बहुत एहतियात करनी पड़ती है बच्चों के होते हुए, लेकिन वो एहतियात नज़र नहीं आती है। इवन माँ बाप थोड़ा सा दूर रहते हैं, खास करके अगर चलो माँ तो चलो दूर नहीं रह सकती, लेकिन बाप थोड़ा सा दूर रह लेता है, लेकिन बहरहाल चलो ठीक है आपका बच्चा आपको लगता है कि नहीं यार नहीं दूर रह सकते एक ही घर में रहते हुए, लेकिन उस टाइम पे तो आप मास्क वगैरह भी वेयर कर सकते थे और देख सकते थे क्योंकि आपको इस टाइम पर है, और आप मास्क वैसे भी आप घर में भी घूम सकते हो, आपके सामने बच्चा घूम रहा है तो पहनने में कोई बुराई नहीं है, अच्छी बात है, एहतियात हो जाएगी और क्या होगा। ज़रूरी नहीं है हर जम्स लग जाए, लेकिन बच्चे फ़ौरन, खास करके प्रीमेच्योर बच्चे तो फ़ौरन जो है वो अपने जम्स जो है वो ले लेते हैं और फिर बीमार हो जाते हैं। प्रीमेच्योर बच्चे तो बहुत ज़्यादा होते हैं सेंसिटिव। इवन मेरी बेटी भी आठ साल के बाद भी ना वो तब भी सेंसिटिव है, उसको ज़रा सा कुछ होता है ना, मेरी छोटी वाली बेटी हम घर में से नहीं दवाइयाँ ववाइयाँ पिला देते वो ठीक हो जाती है, लेकिन वो बड़ी जब तक उसको एंटीबायोटिक नहीं मिलेगी, जब तक डॉक्टर से पूरा उसका ट्रीटमेंट नहीं होगा तब तक वो सही नहीं होती है। एक नॉर्मल वायरल भी उसको इतनी ईजीली सही नहीं होता है। तो ये प्रीमेच्योर बच्चे में एक बहुत बड़ी आप कह लो डिसएडवांटेज होता है, आप कह लो एक तरीके से बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है, क्योंकि उनके अंदर जो कहते हैं ना कि मैंने जब पूछा था ना, जब मैंने पूरा रिसर्च भी किया था, तो कहते हैं इनमें जो जम से जो लड़ने वाले सेल्स होते हैं ना वो बहुत वीक होते हैं, कम भी होते हैं, वीक भी होते हैं। इस वजह से जो है उनको फ़ौरन जो है वो हर चीज़ अट्रैक्ट करती है, मौसम का हर चीज़ उनको बहुत जल्दी अट्रैक्ट करती है। तो इसीलिए वो रूहान भी वो बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं प्रीमेच्योर है। लेकिन बहरहाल इनके घर में नहीं दिखती ये सारी चीज़ें। फिर आते हैं, ज़्यादातर जो बात हुई है वो ये हुई है, सबा को बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है इस बात पे कि सबा तुम सीखो, देखो वो सास ससुर को रख के बैठी है, उनका खाना बना के दे रही है, तुम लोग आए हो तो उनको तुम लोगों को खाना बना के दे रही है, दाल बाटी जो उसने बनाई थी वो दे रही है। भाई वो सब कुछ कर ज़रूर रही है, लेकिन हम उस पॉइंट को नहीं इग्नोर कर सकते जहाँ पर उसके ससुर का खाना भी नीचे से आता है, ऊपर से नहीं आता है इसके ससुर का खाना। यानी जहाँ तीन चार जनों का खाना बन रहा है वहाँ ये खाना जो है इसके ससुर का खाना नहीं बनता है, इसके ससुर का खाना नीचे अम्मी बनाकर या जो भी लोग होते हैं वो बना कर देते हैं। तो इस बात को पॉइंट ये मुझे लग रहा है कि ये सब वो सब वेबसाइट जब से शुरू हुई है और जो व्यूज़ इनके डाउन होने शुरू हुए, इनको समझ में आ गया कि इनके जैसे ही जो ना ये हम साथ साथ वाली बॉन्डिंग कम दिखना शुरू होती है ना, तो लोग उनको देखना बंद कर देते हैं। तो ये कहीं ना कहीं दीपिका की मजबूरी भी है, आप कह लो कि वो Shoaib की वजह से भी कर जाती है। मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी कहा है कि Shoaib एक मेन वजह है दीपिका का ही डोरमेट बनने की। आप जितना भी कह लो Shoaib बहुत चिल है, ये है, लेकिन वो अपनी फैमिली को लेके चिल नहीं है, वो अपनी फैमिली को लेके बहुत ज़्यादा रिग्रेसिव माइंडसेट वाला मुझे लगता है। बाकी वो हर मा, हम हर मामले में हो सकता है कि उसको मज़हब से लेना देना नहीं है, वो तो ज़्यादा कंजर्वेटिव नहीं है कपड़ों पे, ये चीज़ हम बोल सकते हैं। लेकिन खैर कंजर्वेटिव तो वो भी है कपड़ों पे, क्योंकि वो चीज़ भी हमने देखी भी है। तो उसका माइंडसेट बहुत ज़्यादा रिग्रेसिव अपनी फैमिली को लेकर बहुत ज़्यादा है कि वो अपनी फैमिली को नहीं छोड़ सकता किसी भी हाल में। तो कहीं ना कहीं उसी को फॉलो करते हुए दीपिका जो है वो निभाती हुई नजर आती है। लेकिन उस बात पे जो ना वो सबा बहुत ट्रोल हो जाती है कि सबा देखो सीखो, तो वो तो ट्रोल उसका होना बनता ही है। जो लड़की तीन दिन के लिए मौदा अपने ससुराल में जाती है, वहाँ पर वो एक दिन भी पूरा नहीं बिताती है, तो ट्रोल होना उसका बनेगा ही। और सीख क्या देते हैं, अपने बड़ों को खुश रखो, ये करो वो करो। भाई ये सीख पहले अपने घर से शुरू करो। जब तुम्हारे घर का ही दिया बुझा हुआ, तुम दूसरों के घर का दिए क्या जला रहे हो रे बाबा, मतलब ये समझ नहीं आता। मतलब ना इस दफ़ा जो ना Shoaib Ibrahim बाजी ले गया Gutka king को जो है वो shade करने में। सबा हर वक्त अपने व्लॉग में shade करती रहती है ना दीपिका और सबा को, Shoaib को, तो इस दफ़ा जो है वो Shoaib साहब ने Gutka king को जो है वो shade कर दिया गुटका गुटका करके। मुझे लगता है गुटका साहब ने ना वो क्राइंग इसीलिए बैठे होंगे कॉर्नर पे, क्राइंग Gutka king वो वाली नहीं जो मीम्स चलती है, crying corner in Gutka king, नहीं कॉर्नर पे जाके वो नहीं बैठ के रो रहे होते और क्राई कर रहे होते, तो वो वाला सीन फिलहाल Gutka king के साथ चल रहा होगा। अच्छा जी, अब बात करते हैं हम एक फाइव बी एच के को लेके। मतलब इतना बड़ा आप घर बनाते हो।
इतने बड़े घर में आपके पास बच्चे के लिए एक प्रॉपर कोई रूम नहीं है, मतलब किस तरीके से कबाड़ खानों के तरीके से ऐसा लग रहा है वो नहीं स्टोर रूम्स होते हैं, वहाँ पर आप जाके बस टॉयज़ फेंक देते हो, चीज़ें फेंक देते हो, मतलब वो फीलिंग्स आ रही। अगर आप इतना मैनेज ऑर्गेनाइज्ड घर बनाते हो तो आप उधर प्रॉपर चीज़ें रखने के लिए जगह क्यों नहीं बनाते हो? मतलब हमारे पास भी चार रूम है, चार रूम में मेरा बच्चियों का पूरा अलग रूम है, अलग रूम के अंदर भी मैंने उनको बहुत सारी फैसिलिटीज़ दी हुई है। उनकी कबर्ड अलग है, उनके पास ड्रॉज अलग है जिसमें वो टॉयज़ वगैरह हर चीज़ रहती है, ड्रेसिंग तक बना हुआ है ताकि जो भी है जितना भी बच्चों का सामान जितना ऑर्गेनाइज्ड रहे और अंदर छुपा हुआ रहे, क्योंकि बाहर चीज़ें ना बहुत जान पे नज़र आ रही होती है। तो वो चीज़ बंदा इतने छोटे घर में भी ऑर्गेनाइज करने का सोचता है, तो आपके पास तो फाइव बी एच के है, आप बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हो अपने बच्चों को, अपने बच्चों की चीज़ों को, टॉयज़ को। I agree कि बच्चे फैलाते हैं, लेकिन उस फैलावे के बाद उनको समेटो तो वो लगता है समेटा हुआ, वो हाल आपको लग रहा है समेटा हुआ, मतलब ऐसा लग रहा है स्टोर रूम लग रहा है। सीरियसली अजीब ही बना दिया वो कमरे को। वो कमरे को अगर ना बनाती वो Instagram की रील्स के लिए, या जो है जो कि ना होने वाले मेहमान इसके घर में आते हैं, अगर नहीं बनाती वो ऐसा कुछ कमरा अपने बच्चे के लिए प्रॉपर एक जगह बनाती, एक प्रॉपर रूम बनाती। मुझे हमेशा उनके लेके देख के लगता है ये बच्चों के लिए एक्साइटेड नहीं है, बच्चे की किसी भी चीज़ के लिए एक्साइटेड नहीं है। यानी बच्चा पैदा हुआ उसके लिए कोई एक्साइटमेंट नहीं है, बच्चे की बेबी शावर के लिए कोई एक्साइटमेंट नहीं है, मतलब किसी भी चीज़ के लिए वो एक्साइटमेंट, वरना ओवर एक्साइटमेंट बंदे हैं भाई, ओवर एक्साइटमेंट हर चीज़ में उनकी दिखती है, लेकिन बच्चे के मामले में आकर पता नहीं कहाँ चली जाती है इनकी एक्साइटमेंट, समझ ही नहीं आती मुझे। तो ये तो मेरे थोड़ा सा जो है वो अजीब ही लगता है वाला सीन तो, कि एक बंदे को होता है यार जब आपके पास बच्चे होते हैं, चाहे वो बेटियाँ हो चाहे वो बेटे हो, आपको होता है यार अलग से रूम, भले वो ना जाके सोए लेकिन उनका प्रॉपर रूम बनाते हैं आप, हर बंदा चाहता है। और जब आपके पास हो तो आप क्यों ना बनाओ, आपके पास है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। आप हर फजूल चीज़ में पैसा लगाते हो तो आप यहाँ पे क्यों नहीं लगा रहे हो, जो कि आपकी ज़रूरत है। आपके बच्चे का एक प्रॉपर रूम बना हुआ, बच्चा सुकून से बैठे। अब वो एक सोफ़ा टाइप है, वहाँ पर ना वो बच्चा बैठ सकता है ना नानी बैठ सकती है सही से। अब सोफे पे बंदा बैठ बैठ के थक जाता है, बेड हो तो बंदा क्या लेट सकता है, बच्चा सुला सकता है। दिन में बच्चा जो है वो वहाँ पे सोना शुरू कर देता है। आहिस्ता आहिस्ता बच्चा ग्रोथ में, उसको उसका रूम होगा तो वो उसका मैट वगैरह आप उधर बिछा के रखो तो वो उधर बैठ के खेलेगा। कोई भी प्रॉपर जो है वो अरेंजमेंट नज़र नहीं आती है, मतलब ऑर्गेनाइज्ड नहीं है इनके घर में चीज़ें, हर चीज़ अनऑर्गेनाइज्ड है, हर चीज़ बस ज़बरदस्ती ऐसा लगता है अपनी डेढ़ होशियारी के चक्कर में ना, कहते हैं ना कि कौवा चले हंस की चाल अपनी चाल भी भूल जाए, वो वाला सीन होता है। अब बात करेंगे, अब जब ये सारी बातें कर ही रहे हैं तो इन्होंने जो वेबसाइट का जो बंदा जो है वो हटा दिया, वेबसाइट जो इनकी डेवलप वगैरह कर रहे थे उन्होंने वो बंदा हटा दिया। तो उस पर काफ़ी सारे कमेंट्स भी थे कि हर वक्त प्रॉब्लम आप ही के साथ होती है। यानी आप सबको याद होगा वो गाड़ी के लिए भी गए थे, जो शोरूम के लिए भी, जहाँ पे दो महीने उनको वेट करना पड़ गया था, उसके बाद उन्होंने गाड़ी वगैरह कैंसिल कर दी थी। I think B M W के लिए था वो भी, शायद कुछ यही सीन था। तो फिर उन्होंने बताया था कि गाड़ी का शोरूम वाला बहुत बदतमीजी कर रहा था, दो मिनट, मतलब सब कुछ इन्हीं के साथ होता है। फिर आते हैं इंटीरियर डिज़ाइनर पर, जिसको बहुत ज़्यादा हल्ला मचाते हैं, बहुत ज़्यादा हल्ला मचाते हैं, और उसके बाद आखिर इसमें बोल देते हैं कि वो तो हमारी सुन ही नहीं रहा था, उसने तो हमारे काम बेड़ा बेड़ा गर्क कर दिया, हमारा काम ख़राब कर दिया, अब आ गया वेब डिज़ाइनर। मतलब सारे लोगों से मसला लोगों को आपसे ही हो जाता है, मतलब आपको ही हो जाता है उनसे मसला।
मुझे ये थोड़ा सा समझ नहीं आता। देखो जब हर इंसान को मसला शुरू हो जाए ना हर इंसान से, तो मतलब समझ लो सामने वाले में प्रॉब्लम है कहीं ना कहीं, क्योंकि उसको हर बंदे से प्रॉब्लम है। अब वो प्रॉब्लम क्यों हो रही होगी पता है? क्योंकि दीपिका के अंदर ना डेढ़ होशियारी बहुत है। अब जब वो अपनी डेढ़ होशियारी हर जो जो बंदा आपको काम करके दे रहा है ना, हर बंदा आपकी डेढ़ होशियारी नहीं संभालेगा। वो बोलेगा भाई मैं अपने हिसाब से काम कर रहा हूँ, मेरा रोज़ का है, मेरी रोज़ की वेबसाइट डिज़ाइनिंग करने का काम है, तुम अगर अपनी डिज़ाइनिंग दोगे तो तुम ही कर लो। तो सीन सारा ये होता है कि ये अपनी डेढ़ होशियारी दिखाती है और डेढ़ होशियारी ख़राब कर देती है चीज़ें। अब चाहे वो दोस्तें हों, चाहे वो इंडस्ट्री के दोस्त हों, कोई भी इंसान उसके साथ सिंसियर नहीं है। क्यों नहीं है भाई? ऐसा नहीं है कि वो लोग सिंसियर बंदे नहीं है, सिंसियर बंदे भी हैं, लेकिन इनको ही नहीं रखना है, इनको वो सिंसियरिटी चाहिए ही नहीं। ये अपने में ही खुश हैं, ये अपना ही इनका चलता रहता है। ये लड़ते हैं मरते हैं, सबा Shoaib और अम्मी और ये सब इसी में ही रहते हैं बस। इनको बाहर के कोई लोग नहीं चाहिए। एक धर्म दादा हो गए, एक जो है ये देव हो गया, इन सब के साथ ये खुश रह लेते हैं। और वो जो चिंगू मंगू जो है ना वो उनके साथ बस। आजकल तो वो भी नज़र नहीं आते इतने इनके व्लॉग्स में, तो बस ये इन्हीं के साथ रहते हैं। मतलब इनका कंफर्ट जोन बहुत आ, हर लोगों के साथ इनका कंफर्ट जोन नहीं बैठता है। ये अपने कंफर्ट जोन को बहुत इनका हाई लेवल वाला है शायद। वो जो Shoaib ने कहा था ना मेरा लेवल यहाँ है, तो ये अब समझ में आ रहा है कि वाकई इनका लेवल यहीं पर है, इसीलिए इनका जोन जो है ना वो कंफर्ट जोन हर किसी के साथ बैठता नहीं है। बाकी और बहुत सारी चीज़ें हैं व्लॉग पे, लेकिन वो रूहान को लेकर है, इसके लिए मैं अलग पॉडकास्ट बनाने वाली हूँ। होप्स हो कि आपने एंजॉय करें उस पॉडकास्ट को भी। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।